Hello student, this is Shaheen and in this particular lecture video we are going to discuss another unit of elements of accounting, elements of auditing ECO one two discuss कर रहे हैं। बीकॉम का ये लेक्चर है IGNOU का, ठीक है। इसमें हम लोगों ने unit number one, unit number two और यूनिट नंबर थ्री कवर कर लिया है। ये कवर करने के बाद आज हम स्टार्ट करेंगे यूनिट नंबर फोर। जैसे ही सारी यूनिट्स कंप्लीट होंगी हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Vouching of Cash Transactions. Vouching का मतलब क्या होता है इस लेक्चर के अंदर हमें ये देखने के लिए मिलेगा। Vouching क्या होती है, Vouching का मेन उद्देश्य क्या है, क्यों हम Vouching करते हैं, क्यों ज़रूरी है Vouching। अगर Vouching एक प्रोसेस है तो ऐसे ही जो डॉक्यूमेंट होता है उसको हम वाउचर कहते हैं। वाउचर क्या होता है, कितने टाइप्स के वाउचर्स होते हैं, अगर मुझे एक वाउचर मिलता है तो क्या उसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कैश सेल्स अगर मैं करूँगी तो उसमें वाउचर का क्या रोल होता है, डेटर से अगर मैं रिसीव करती हूँ या इन्वेस्टमेंट बेचती हूँ, अगर इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड बात है तो इंटरेस्ट या डिविडेंड वाली टर्म आती है, रेंट जो मुझे मिला, सेल किया मैंने फिक्स असेट्स और कमीशन रिसीव्ड। नाउ अगर मैं कैश पेमेंट करती हूँ, कैश रिसिप्ट हो रही थी वो कैश पेमेंट करती हूँ तो मैंने कुछ सामान खरीदा होगा उसके लिए कैश परचेजेस आती है, क्रेडिटर को पे करूँगी, वेजेस, सैलरी, रेंट पेड, ये सब टर्म्स किसके अंदर, Vouching के अंदर डिस्कस की जाती है, क्योंकि बेसिकली Vouching का मतलब है वेरिफिकेशन करना, जहाँ पे आप अपने, अ, जो आपने एविडेंस बनाए हैं उन एविडेंस को और जो आपने ट्रांजैक्शन की है उन दोनों को टैली करते हैं। ये देखते हैं कि अगर ये ट्रांजैक्शन यहाँ लिखी हुई है और ये इसका प्रूफ है तो क्या ये दोनों आपस में मैच हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, ठीक है। तो अब बात करते हैं Vouching की डेफिनेशन को। अगर जो मैंने बताया वो आपको समझ आ गया तो ये डेफिनेशन आपको और क्लियर हो जाएगी, जो कि आपको ये बताती है Vouching एक एग्जामिनेशन है, एक चेकिंग है, एक प्रूफ की, एविडेंस की, जो कि ये बताता है कि ट्रांजैक्शन सही है या नहीं, क्या किसके द्वारा ये लिखी हुई है, किसने इसको ऑथराइज्ड किया है, किसके पास इसकी ऑनरशिप है और कितना ये एक्यूरेट है, डेटा एक्यूरेट है कि नहीं। Now objectives of Vouching, अगर मैं Vouching के मेन पॉइंट्स की बात करूँ तो हम Vouching क्यों क्यों करते हैं, क्योंकि ये एक डॉक्यूमेंट्री एविडेंस प्रूफ की तरीके से काम करता है। अगर किसी चीज़ का प्रूफ अटैच हो जाता है तो वो चीज़ ज़्यादा भरोसेमंद हो जाती है, ज़्यादा एक्यूरेट हो जाती है और ये कहीं ना कहीं एक प्रूफ होता है बुक्स ऑफ अकाउंट्स के लिए भी, ऑडिट के लिए भी। लेकिन अगर हम ऑडिट नहीं भी करवा रहे तो भी ये बुक्स ऑफ अकाउंट्स के लिए भी इम्पॉर्टेंट, अ, पहलू देखने के लिए मिलता है। नाउ अगर मैं इम्पोर्टेंस ऑफ Vouching की बात करूँ तो Vouching क्यों ज़रूरी है, क्योंकि ये ऑडिटिंग की एक बोल सकते हो मेन जड़ है। क्योंकि अगर आपको किसी भी चीज़ का प्रूफ मिलता है तो आपको ये भरोसा हो जाता है, आपको ये लगता है कि हाँ ये चीज़ करेक्ट होगी, आपको एक जजमेंट का पावर मिल जाता है, मेरे पास प्रूफ है। अगर इसे मान लो कोई आप बात कर रहे हो, अपनी मैटर ऑफ फैक्ट बता रहे हो और उसमें बताया मेरे पास ना प्रूफ है कि आपने ये बात बोली है या आपने ये काम किया है, मेरे पास इसका प्रूफ है, तो आपकी बात का ना वजन बढ़ता है। ठीक है, ये एक क्लियर आपको क्या बताता है, सीरियस डिस्क्रिपेंसीज, एरर, एरर या तो फ्री कर देगा या एरर फुल कर देगा, मतलब क्लियर कर देगा, फिफ्टी फिफ्टी नहीं रखेगा। फिफ्टी फिफ्टी मीन्स डाउटफुल सिचुएशन, या तो पूरी तरीके से आपका बता देगा कि आप सही हो या पूरी तरीके से गलत हो। और अगर किसी चीज़ के लिए आपको डॉक्यूमेंट नहीं मिलता तो वो आपको एक नेगेटिव पर्सपेक्टिव में लेके चला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट वन इज, अगर मैं बात करूं तो ये एक आपको intelligent is negligent discharge of his duties, कि अगर मान लो कोई गिल्टी है और उस गिल्टी के आपके पास प्रूफ है कि ये पर्सन गिल्टी है या ये पर्सन गिल्टी नहीं है, तो ये भी Vouching या आपको एविडेंस के थ्रू पता चलता है। In this case that then auditor was liable for damages. अगर आपने किसी के लिए बताया है कि ये पर्सन ने इस ट्रांजैक्शन को सही तरीके से रिप्रेजेंट नहीं किया और आपके पास उसका प्रूफ है तो, तो आपकी वजन, आपकी बात का वजन बढ़ जाएगा। लेकिन अगर आप प्रूफ नहीं कर पाए, इरेगुलरिटीज एंड डिफॉल्सिफिकेशन, तो ऑडिटर के ऊपर ब्लेम आ जाएगा। नेक्स्ट इज वाउचर। वाउचर क्या है? डॉक्यूमेंट है। वाउचर एक प्रूफ है जो कि आपको Vouching की प्रोसेस हेल्प करने में मदद करेगा। ये वाउचर है, इस पे डेट लिखी हुई है, इस पे सिग्नेचर है, अमाउंट एक्यूरेसी है, किसने लिखा है, किसकी दुकान का है, मतलब सारी की सारी आइटम्स यहाँ पे लिखी हुई है। अब ये प्रूफ है, मान लो इसकी जर्नल एंट्रीज, मैंने ये परचेज डॉक्यूमेंट है, मैंने परचेजेस टू कैश की ट्रांजेक्शन की है, मान लो फोर्टी फाइव थाउजेंड, ठीक है। अब आप यहाँ पे दिखा रहे हो कि ये तो पंद्रह हज़ार है क्योंकि आप खर्चा एक्स्ट्रा दिखा रहे हो, तो इस तरीके से ये प्रूफ की तरीके से काम करेगा। तो ये जो आपकी प्रेजेंटेशन है टोटली, ये वाउचर का काम करती है, एक ऐसा डॉक्यूमेंट जो कि आपका प्रूफ की तरह काम कर रहा है बुक्स ऑफ अकाउंट्स में।
ठीक है, अब ये क्या हो सकता है? बिल भी हो सकता है, कैश मेमो भी हो सकता है, कैश मेमो की कॉपी भी हो सकता है, ऑर्डर बुक भी हो सकता है। ठीक है, document which are created as when transaction take place. अब वाउचर कितने टाइप के होते हैं, तो सबसे पहले की बात करूं तो voucher which are not prepared by the organisation under audit, जैसे परचेज इनवॉइस नहीं बनाया जाता, इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं बनाई जाती, रिसिप्ट, इन सब चीज़ों के वाउचर नहीं बनते। तो voucher are generally considered as evidence for the transaction which are not prepared by the organisation. Organisation नहीं बना रही तो ये एविडेंस के तरीके से काम होता है। एक होता है वाउचर जो कि ऑर्गेनाइजेशन बना रही है लेकिन ये वैलिडेटेड बाय इंडिपेंडेंट सोर्स, उन्होंने ये भरोसा दिलाया कि हाँ ये एविडेंस सही है। एक तो हमने पढ़ा कि वाउचर जो कि ऑर्गेनाइजेशन ने नहीं बताया वो तो प्रॉपर तरीके से रिलायबल हो गए। एक टाइप के वाउचर जो ऑर्गेनाइजेशन ने बताए हैं लेकिन वो सोर्सेज ने बोला है कि ये सही है, तो ये भी रिलायबल होगा। और एक वाउचर होते हैं जो कि पूरी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन ने ही बनाए हैं, तो this category comprises the majority of voucher and the reliability as evidence during upon various circumstances such as whether they bear the signature. उसको, उसके बाद इसको देखना पड़ता है क्या ये चीज़ें सही है, क्या ये चीज़ें गलत है, इन सब चीज़ों के बारे में देखना पड़ता है। ना प्राइमरी वाउचर और कोलेटरल वाउचर दो टाइप के वाउचर को कंसिडर किया है। प्राइमरी वाउचर कौन सा होता है? Original voucher in writing which is produce in support of transaction, जो कि ट्रांजेक्शन को सपोर्ट करता है। और कोलेटरल वाउचर उसकी कोई कार्बन कॉपी हो गई, ठीक है, जो भी डॉक्यूमेंट है मेनली उसकी कॉपी वगैरह कोलेटरल वाउचर के तौर पे काम करता है। लेकिन ओरिजिनल वाउचर को ज़्यादा रेलिवेंट माना जाता है as compare to collateral voucher. Point to be noted in voucher. Voucher में हमें क्या-क्या चीज़ें देखनी चाहिए? एक तो हर एक चीज़ सीरियल नंबर के अकॉर्डिंगली होनी चाहिए, जैसे वन, वन के बाद टू ही आना चाहिए, थ्री नहीं होना चाहिए। Voucher which have been inspected, जो वाउचर हम लोग देख रहे हैं उसकी कैंसिलेशन नहीं होनी चाहिए। ऑडिटर को ये ध्यान रखना चाहिए कि डायरेक्टर का नाम, मैनेजर का नाम, सेक्रेटरी का नाम, जितने भी बड़े-बड़े ऑफिशियल्स हैं उनके बारे में इसमें क्या लिखा हुआ है। Next one is auditor should ensure that every voucher, auditor को ये देखना चाहिए कि हर एक वाउचर के ऊपर सर्टिफिकेट है, स्टैम्प वगैरह है, ताकि ये जेन्युइन है या नहीं है ये पता चल सके। As far as possible, work related to a particular period or a set of books should be completed or at a stretch in one sitting. जितनी भी सारी चीज़ें हैं ये एक बार में ही आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि दूसरी बार में एरर के चांसेस बढ़ जाते हैं, नहीं तो आपको फिर दोबारा से सारी चेकिंग करनी पड़ेगी। Auditor should be very careful. Auditor को ये बहुत ध्यान रखना चाहिए कि उस ऐसा तो नहीं है कि आपके पास डुप्लीकेट कॉपीज़ है, आपके पास वाउचर मिसिंग है किसी भी पर्टिकुलर डेट के। Auditor should never take the help of client. आप क्लाइंट की हेल्प नहीं लोगे चेकिंग करने में, क्यों? क्योंकि जो क्लाइंट है वो तो बोलेगा ही कि हमने चेक कर लिए सारे documents. While examining the voucher, voucher को देखते वक्त आप प्रॉपरली एंट्री चेक करोगे, कैपिटल कितना, रेवेन्यू, इनको करेक्टली मैच करोगे। जैसे मैंने बताया था अमाउंट को भी मैच किया जाता है। और उसके बाद टेस्ट चेकिंग करोगे जिसके अंदर हम internal check system is operated and reliable and satisfactory. Now इसके अलावा भी आप डेट चेक करोगे, कितने टाइम का ट्रांजेक्शन पीरियड था वो चेक करोगे, आपको वर्ड्स में फिगर्स में कुछ हेर फेर तो नहीं मिल रही अमाउंट की। All receipt in excess of rupees twenty must have twenty पैसे रेवेन्यू स्टैम्प अफिक्स टू। अगर बीस रुपये से ज़्यादा कोई आ, ऐसा अमाउंट है तो उसमें बीस पैसे की स्टैम्प लगी होनी चाहिए। All voucher should be signed by some responsible officer, सब ऑफिसर ने के बिहाफ पे या तो साइन होंगे या वही साइन करेंगे। और alteration in voucher should bear initial of the invoice clerk. Now ये तो कंप्लीट हो गया। Next one is vouching of cash receipt. अगर कैश रिसिप्ट है तो उसकी Vouching कैसे होती है, क्योंकि आपको पता है कि दो ट्रांजेक्शन होती है, एक होता है डेबिट साइड और एक होता है क्रेडिट साइड कैश बुक का। Vouching करते वक्त ऑडिटर को ये देखना पड़ता है कि सारी चीज़ें इंटरनल चेक के अंदर है, जो भी पेमेंट हो रही है, ठीक है, और जितनी भी एरर्स वगैरह, most of errors and fraud, जितनी भी एरर और फ्रॉड होती है वो because of cash payment की वजह से होती है। क्यों? क्योंकि कैश पेमेंट में क्या होता है, कैश पेमेंट की वजह से ही क्या किया जाता है, क्योंकि अगर देखो आपके पास तो कोई प्रूफ होगा, अगर आपने ऑनलाइन ट्रांजैक्शन किया है तो तो आपके पास प्रूफ है, लेकिन जो हाथों हाथ कैश की पेमेंट होती है वहाँ पे प्रूफ क्या हो जाता है, प्रूफ के नामो निशान मिटाए जा सकते हैं। इसी वजह से कैश रिसिप्ट में घपलेबाजी के ज़्यादा चांसेस होते हैं, जिसमें आप बोल सकते हो कि कोई प्रूफ ही नहीं है, आप भूल गए चीज़ों को, ठीक है, और उसके पास कोई प्रूफ ही नहीं है किसने पेमेंट करी, वो डिनाई भी कर सकता है पेमेंट से। Next one is following point should be noted. कुछ पॉइंट्स नज़र देखने पड़ते हैं जब आप कैश में ट्रांजेक्शन कर रहे हो तो। Existence of internal check, internal check का मतलब the auditor should study the system, वो पूरा पढ़ेगा, अच्छा सिस्टम है, और टेस्ट चेकिंग के बारे में पूरा देखेगा। अभी टेस्ट चेकिंग क्या है वो भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। कंपेयरिंग रफ कैश बुक और diary with that cash book. Next one is proper control over use of receipt book. जो भी रिसिप्ट बुक यूज हो रही है, चाहे उसकी कार्बन कॉपीज हो, चाहे उसका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट हो, वो सब कुछ इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। नाउ कैश सेल्स में भी दिक्कत हो सकती है अगर आपके पास इंटरनल चेक सिस्टम सही नहीं है तो। Internal check regarding cash sales should provide the following.
Sales should not be allowed to deliver the goods और service, receive payment for the goods sold. कभी-कभी क्या होता है कि आपने सेल्समैन अलाउ नहीं करता कि गुड्स और सर्विस अगर पेमेंट नहीं हुई तो वो गुड्स और सर्विस पे, अ, अलाउ ही नहीं करेगा, है ना। पहले बोलते हैं ना कि इतनी पेमेंट करो उसके बाद हम अलाउ करेंगे, तो यही बोला गया इंटरनल चेक। इससे, इससे ये पता चलेगा कि हाँ आपने पेमेंट कर दी है तभी आपके पास सामान है। Salesman should prepare 3 copies, 3 copies होगी, एक वो अपने पास रखेगा, दूसरी कॉपी कंज्यूमर को देगा और एक गुड्स के साथ अटैच करेगा। Customer should be asked to present his copy, copy दिखाने के लिए बोलेगा जब वो सिग्नेचर वगैरह करेगा। Customer should be asked to present his copies of cash memo at the delivery counter. Delivery counter पे वो दिखाता है ना कि देखो हमने इतनी पेमेंट कर दी है, इसके लिए। तो ये सब तरीके हैं जिसमें से आपको कैश में घपलेबाजी से बचा जा सकता है। अगर आप, अ, डेटर से कुछ पेमेंट रिसीव कर रहे हो, रिसिप्ट फ्रॉम डेटर, तो in vouching receipt from debtor and auditor should take following steps. कुछ ऐसे स्टेप्स लेता है। सबसे पहले तो वो चेक करेगा internal check system in operation in his regard, ensure that unused receipt books are kept in custody. अगर कोई फालतू की रिसिप्ट वगैरह है तो वो अपने पास ही रखेगा क्योंकि उसका गलत इस्तेमाल किया जा सकता है। ओरिजिनल कॉपी को वो अटैच करेगा, डुप्लीकेट कॉपीज ही बनाएगा, डेट वगैरह टैली करेगा, अगर वो डिस्काउंट कुछ दे रहा है तो उसको मेंशन करेगा, अगर पेमेंट नहीं हुई है कुछ तो उसको मेंशन करेगा, बैड डेप्ट के नाम से जाना जाता है जिसे। Avoidance of teeming and lending method, lending method, इसको समझ लेते हैं, ये इंपॉर्टेंट है लैपिंग, क्योंकि ये अभी तक आपने टर्म सुनी नहीं होगी। Under teeming and lending method the cashier makes private use of money for sometimes. कभी-कभी कैशियर अपने लिए इस्तेमाल कर लेता है, अ, जो, जो कैश का मनी होता है, जो कंपनी का मनी होता है, वो कभी-कभी अपने लिए इस्तेमाल कर लेता है। He may receive money from debtor but he may not make entry. वो क्या करता है, डेटर से पैसे ले लिए उसने, लेकिन वो एंट्री नहीं करेगा, और क्योंकि वो एंट्री की डिले कर देता है तो कभी-कभी एंट्री भूल भी जाते हैं उसकी वजह से। फॉर एग्जाम्पल, जब मनी ए से रिसीव हुई तो कोई एंट्री नहीं हुई, और जब, अ, अनदर बी से हुई, he makes an entry of A's account, B से मिली तो उसने ए के अकाउंट में डाल दिया, जब सी से मिली तो बी के अकाउंट में डाल दिया। तो इन दिस वे, इस तरीके से कैशियर अपने मनी को पर्सनल यूज़ के तरीके से इस्तेमाल कर लेता है। और ये हो गया आपका टीबी एंड लेडिंग मेथड। और लैपिंग क्या होता है, लैपिंग का मतलब क्या होता है, lapping is the process for concealment of shortage of money by delaying the record. और कभी-कभी जब आप डिले करते रहते हो रिकॉर्डिंग, जैसे कि अभी हमने पढ़ा, तो उस केस के अंदर आपको पैसों की कमी भी हो सकती है, वो लैपिंग मेथड होता है। ऑडिटर कैन चेक, ऑडिटर ये भी चेक करेगा कि ऐसी कुछ घपलेबाजी तो नहीं हो रही, पार्ट पेमेंट कहीं आप थोड़ी सी पेमेंट कर दे रहे हो, थोड़ी पेमेंट अपने लिए यूज़ कर रहे हो, पर्सनल यूज़ के लिए इस्तेमाल कर रहे हो तो वो नहीं होना चाहिए। सेल ऑफ इन्वेस्टमेंट, अगर आप डिबेंचर, शेयर्स, गवर्नमेंट बॉन्ड्स वगैरह अगर सेल कर रहे हो, if any investment is sold, auditor ये ध्यान रखेगा कि करेक्ट अमाउंट यूज़ हुई है कि नहीं, ऐसा तो नहीं है 1600 की जगह 16,000 हो जाए लेकिन कॉमा वगैरह सही तरीके से नहीं है। For vouching this the auditor should see the brokers contract, broker का कॉन्ट्रैक्ट पड़ेगा वो। और दो मेथड होते हैं इन्वेस्टमेंट को सेल करने के, कम डिविडेंड और ex dividend. The case of cum dividend sale, the auditor should see that the dividend has not been subsequently received and that the sale proceed have been appropriate or proportionate between capital and revenue. If the investment has been sold ex, uh, dividend, देखो अगर कम डिविडेंड है तो ये देखेगा auditor should see that the dividend has not been subsequently received, अभी मिला नहीं है। और एक्स डिविडेंड है तो the auditor should check whether dividend has subsequently been received और नॉट, ऑडिटर को रिसीव हुआ है पेमेंट या नहीं हुई। Next one is interest and dividend. Interest and dividend मिलेगा ही जब आप, अ, इन्वेस्टमेंट वगैरह सेल करोगे या लोगे, तो ये तो इम्पोर्टेंट पहलू होता है। अगर इंटरेस्ट मिला है फिक्स डिपॉजिट पे बैंक से, तो ऐसी इनकम को आप लिखोगे, इम्पोर्टेंट प्रूफ के तरीके से काम आएगा। और ये पासबुक के तरीके से हम आप इस्तेमाल करेंगे, पासबुक का प्रूफ मंगाएँगे क्योंकि पासबुक वहाँ पे गलत नहीं होती। अगर इंटरेस्ट लोन से रिसीव होगा तो बोरोवर का लोन का चार्ट मंगाओगे आप, है ना, तो शेड्यूल मंगाओगे। इससे आपको रिलाई हो जाएगा कि इंटरेस्ट है, डिविडेंड, अगर डिविडेंड मिला होगा तो आप जो शेयर्स वगैरह है उनसे रिलेटेड प्रूफ मंगाओगे। तो ये सब चीज़ें देखनी पड़ती है। Next one is rent received. अगर रेंट आप मिल रहा है, आपको रेंट मिल रहा है तो आप एग्रीमेंट का प्रूफ मंगा सकते हो। ये मतलब वो सारी चीज़ें, अगर मान लो कैश सेल्स कर रहे हो तो आप क्या प्रूफ मंगा सकते हो, रेंट रिसीव्ड कर रहे हो तो आप क्या प्रूफ मंगा सकते हो। ये सारी चीज़ें प्रूफ के तरीके से काम करेंगी। The business may have let out some of its building to outsider on rent, दे रखा है। अब क्या प्रूफ होगा उसका, तो उसका प्रूफ होगा उसके पास लीज डीड या एग्रीमेंट होगा, ठीक है। और पॉसिबिलिटी हो सकती है the rent might have been received but shown as outstanding, ऐसा भी हो सकता है कि रेंट रिसीव हो गया लेकिन वो आउटस्टैंडिंग दिखा रहे हो, या कुछ टाइम पीरियड के लिए वो पे नहीं हुआ हो, या पार्ट पेमेंट हुई हो। ये सब चीज़ों का प्रूफ रखना पड़ेगा। Sales of fixed asset, sale of fixed assets का मतलब क्या है कि अगर आप फिक्स्ड असेट बेच रहे हो तो उसका क्या प्रूफ रहेगा, कैपिटल तरीके से आप दिखाओगे, प्रॉफिट एंड लॉस में कैपिटल रिजर्व के तरीके से दिखाओगे, लैंड, बिल्डिंग, फर्नीचर, मशीनरी।
आप क्या कर रहे हो, बेच रहे हो, तो auditor can see the sales deed also, auditor sale deed भी देख सकता है। कमीशन अगर आपको मिली है तो ये सब देखने के लिए auditor should examine the agreement between the client and the party concern, check up the rate of commission, the term of commission, ये कमीशन ये सब देखेगा। तब कब आपकी ट्रांजैक्शन हुई, कमीशन कब हुई, रिसीव कब हुई, ठीक है, उसको कंपेयर करेगा कॉपी के साथ। नाउ अगर मैं पेमेंट करती हूँ, अभी तो ये है कि मेरे पास पेमेंट आ रही थी, अब मैं अगर पेमेंट कर रही हूँ तो मैं क्या-क्या प्रूफ रखूँगी। तो पेमेंट के लिए मैं ये देख सकती हूँ अकाउंटिंग ईयर कौन सा है, पर्सन कौन सा है, साइन है, रिकॉर्ड है, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है कि नहीं, कैश बुक में मैंने लिखा है कि नहीं, कैश परचेजेस अगर मैं कोई सामान खरीद रही हूँ और उसकी पेमेंट कर रही हूँ इमीडिएटली, इमीडिएटली पेमेंट कर रही हूँ तो मेरे पास क्या प्रूफ होगा, मैं अपनी गुड्स इनवर्ड बुक के अंदर लिख लूँगी, कैश मेमो बना लूँगी और गुड्स में से माइनस कर दूँगी ट्रेड डिस्काउंट, क्योंकि मेरे पास कैश परचेजेस हुई है, ठीक है, परचेज माइनस ट्रेड डिस्काउंट, अगर ट्रेड डिस्काउंट दिया है तो, क्योंकि मेरे पास सामान आ गया है। Now cash paid to creditor, अगर मैं क्रेडिटर को पेमेंट कर रही हूँ तो मेरे पास क्या होगा, उसके लिए भी प्रूफ होना चाहिए कि मेरे पास क्या हो सकता है, बिल रिसीवेबल, बिल पेमेंट, ऐसे तरीके के एविडेंसेस हो सकते हैं ना। Money due to them ascertain by having look personal account, ledger में शो कर सकती हूँ मैं। In order to see that entries passed are authentic, ये देख सकते हैं। मिनट्स में चेक कर सकते हैं आपकी ट्रांजेक्शन। अगर मैं वेजेस पे कर रही हूँ तो आपके पास प्रॉपर, अ, एक्चुअली वेजेस कब पे हुई, ठीक है, और कितनी पेमेंट हुई, कितनी करेक्ट कैलकुलेशन थी, कितना डीए हुआ, कितना एचआरए हुआ, ये सब आप देख सकते हो। अब यहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ है dummy workers. Most commonly noted method of fraud regarding payment due to inclusion of fictitious नाम और dummy workers in wage sheet. Actual में है नहीं वो पर्सन, लेकिन फिर भी आप दिखा रहे हो ताकि आपका वहाँ से, अ, बच सके, टैक्स वगैरह बच सके, तो आपको उनको इग्नोर करना है। Vouching payment of wages, the auditor should ensure, auditor ये देखेगा कितना टाइम उसने खर्च किया, ठीक है, आ कब रहा है, जा कब रहा है, और हर एक पर wages, wages are paid according to piece rate system. Wage sheet को प्रिपेयर करेगा एक्यूरेटली, सही तरीके से। Wage sheet should also bear signature और thumb impression. Auditor should ensure, auditor ये भी देखेगा एक्चुअल पेमेंट कितनी है वेजेस की। In no case person should responsible for preparation of wage sheet.
सारे ऑफिसर्स का नाम होगा, फोरमैन का नाम होगा, ये चेक करने के लिए। ऑडिटर की ड्यूटी क्या होती है वेजेस से रिलेटेड, वो क्या-क्या चेक करेगा। He should examine internal check system, वो देखेगा पेमेंट ऑफ वेजेस कितनी हुई है, टोटल कितनी वेज शीट बनी है, कैलकुलेशन करेगा, नेट अमाउंट करेगा, not over drawn, extra amount तो नहीं ओवर ड्यू हो रही, ठीक है। नाम चेक करेगा कि भाई करेक्ट पर्सन का नाम, वो पर्सन एग्जिस्ट भी करता है कि नहीं करता, ठीक है। फिर क्या करेगा, कंप्लीट सेंक्शन करेगा, number of names, he should check signature और थंब इम्प्रेशन। अगर मान लो किसी पर्सन को पेमेंट हो गई है तो उसने अपनी सिग्नेचर कर दी है, ऐसा तो है नहीं कि दो तीन महीनों की पेमेंट रुकी हुई है किसी की, या वो कंपैरिजन करेगा सिग्नेचर्स को दो तीन महीने के कंपेयर करेगा। He should examine the system of employment of casual labour, he should check कितनी छुट्टी करी है, कब, वो सरप्राइज विजिट भी कर सकता है इस केस में। सैलरीज क्या होगी, सैलरीज मंथली होती है, तो वहाँ पे आप ब्लू कॉलर वर्कर्स को इंक्लूड करते हो। वेजेस, ब्लू कॉलर वर्कर्स जो होते हैं वो वेजेस होते हैं और वाइट कॉलर वर्कर्स जो होते हैं उनको सैलरी मिलती है, क्योंकि ये मंथ, अ, जो वेजेस होते हैं वो वीकली भी हो सकती है, डेली भी हो सकती है, लेकिन जो सैलरी होती है बेसिकली वो मंथली ही मिलती है। For vouching salaries paid, auditor क्या कर सकता है, सैलरी रजिस्टर चेक करेगा, कैश बुक चेक करेगा, क्या अब एम्प्लॉयज़ को भी चेक करेगा, एम्प्लॉय बिटवीन टू मंथ, ठीक है, ओवर पेमेंट तो नहीं हुई, उनकी भी डेज चेक करेगा, इंक्रीमेंट कितना हो रहा है, पे स्केल कितना हो रहा है, ठीक है, ये सब चेक करेगा। रेंट पेड, अब देखो रेंट जैसे ही रिसीव्ड हो रहा था तब बहुत सारे हम लोगों ने डॉक्यूमेंट्स पढ़े थे, ऐसे ही रेंट पेड के अंदर है। आप लीज एग्रीमेंट चेक कर सकते हो, आप लैंडलॉर्ड कितना एक्सपेंसेस बियर किया, कितना डिडक्ट किया, प्रॉपर रिसिप्ट होती है आपके पास जब आप पे करते हो। कैपिटल एक्सपेंडिचर वही, अगर ब-, बिल्डिंग वगैरह परचेज करोगे तो क्या प्रूफ होना चाहिए आपके पास, ओरिजिनल एग्रीमेंट होना चाहिए, है ना। ये तो छोटी मोटी चीज़ तो है नहीं, आपने परचेज करी है लैंड एंड बिल्डिंग, उसके तो काफ़ी सारे प्रूफ्स होते हैं। इन्वेस्टमेंट परचेज करी है तब भी शेयर का, डिबेंचर का, आपके पास, अ, डॉक्यूमेंट सर्टिफिकेट अगर इन केस, अ, डिजिटली भी हो सकता है और आप बोल सकते हो इन हैंड भी हो सकता है, तो आजकल इलेक्ट्रॉनिकली भी एविडेंस को कंसिडर किया जाता है। Patent and copyright, patent means a formula for producing something. आपने कुछ बनाया उसके लिए आपको पेटेंट या कॉपीराइट मिल गया ताकि कोई और आपकी कॉपी को, अ, मतलब राइट को कॉपी ना कर सके। तो, अ, अगर खर्चे भी हुए हैं उनसे रिलेटेड तो उसका कुछ ना कुछ प्रूफ होता है, कुछ ना कुछ मीन्स इनवॉइस होता है। पेमेंट अंडर हायर परचेज, अगर हायर परचेज इंस्टॉलमेंट तो उसके लिए तो आपको रिसिप्ट दी जाती है क्योंकि आपके साथ इंटरेस्ट भी इंक्लूडेड होता है, वो सारी चीज़ें। ट्रैवलिंग एक्सपेंस, अगर आपने कहीं ना कहीं खर्चा किया है आने जाने में तो भी आपके पास क्या होगा, प्रूफ हो सकता है, टिकट्स हो सकती है, बिल हो सकता है, जहां आप रुके होटल का बिल हो सकता है, ठीक है, आपने एटीएम में ट्रांजेक्शन की उसका बिल हो सकता है, उसकी रिसिप्ट हो सकती है। पैटी कैश मतलब छोटा मोटा आइटम जो आप ग्रॉसरी शॉपिंग करते रहते हो, वो भी आपका एक तरीके से प्रूफ हो सकता है। ये फिजिकल वेरिफिकेशन ऑफ कैश के लिए भी तौर पे काम करता है। और अगर आप पाँच लाख से ज़्यादा नहीं, पाँच से ज़्यादा, the auditor should examine the total and the balance of petty cash book. He should insist on production of voucher अगर पेमेंट पाँच रुपये से ज़्यादा होती है। Petty cash book should be periodically, petty cash book क्या होती है, मंथली भी पीरियोडिकली भी हो सकती है। पोस्टेज क्या है, फॉर Vouching, Vouching अगर मान लो खर्चा हो रहा है पोस्टेज वगैरह के लिए, जैसे लेटर्स वगैरह आप पहुंचाते हो तो उसका भी आपको प्रूफ मिलता है, है ना। पोस्टल एक्सपेंसेस भी इंक्लूड किए जाते हैं एक्सपेंसेस के अंदर। तो ये सारे स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए क्वेश्चंस हैं। बाकी ये चैप्टर मेरे एंड से कंप्लीट हो गया है, जिसमें मैंने Vouching की फुल एंड फाइनल आपको डिटेलिंग दे दी। इसके अलावा आपको Vouching के बाद वाला जो चैप्टर स्टडी करने के लिए मिलेगा that is unit number five, Vouching of trading transaction and impersonal ledger, ठीक है, वो डिस्कस करेंगे हम नेक्स्ट लेक्चर में। आप लोगों का काम है वीडियो को शेयर करो एज मोर एज पॉसिबल, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आप सपोर्ट दिखाओ, लाइक करो वीडियो को, ठीक है, सब्सक्राइब करो चैनल को, ताकि और मोटिवेशन मिले और, और बेहतर तरीके से मैं प्रेजेंटेशन कर सकूं। बाकी Telegram Channel आप ज्वाइन कर सकते हो नोट्स के लिए, नोट्स वगैरह आप कमेंट कर सकते हो कि मैम नोट्स की रिक्वायरमेंट है, नोट्स प्रोवाइड करो, या तो कोई और लेक्चर की भी रिक्वायरमेंट हो तो भी आप बता सकते हो, ठीक है। शॉर्ट्स, शॉर्ट नोट्स में या वैसे आपको हर तरीके से मैं अवेलेबिलिटी दे दूंगी, ठीक है। अ, नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं बाकी आप लोगों से, ठीक है। Thank you for watching and be happy students.